साथियों, स्वागत है आपका self study classes with Sumit Jain YouTube channel में। तो साथियों, स्टार्ट हो चुका है आज का ये सेशन। सभी लोग एक बार वीडियो को लाइक ज़रूर कर देंगे और 2020 टेस्ट सीरीज़ से आपको जुड़ जाना है, ठीक है। एक बार लाइक ज़रूर करना है और जिन्होंने अभी तक सेल्फ स्टडी क्लासेस का ऐप डाउनलोड नहीं किया है वो आज ही सेल्फ स्टडी क्लासेस को दोस्तों ऐप को डाउनलोड कर लें और 2020 टेस्ट सीरीज़ से 2020 टेस्ट सीरीज़ से आपको जुड़ना है, जो कि बिल्कुल फ्री है। सप्ताह में दो दिन आपके लिए दोस्तों ये टेस्ट सीरीज़ करवाई जाती है, ठीक है। तो जिन भी साथियों को न्यू बैच में जुड़ना है दोस्तों और निचोड़ क्लासें यानी कि टीजीटी पीजीटी स्पेशल निचोड़ क्लासों में जिनको जुड़ना है वो आज ही एडमिशन ले लें दोस्तों। अभी आप दस सौ एक हजार निन्यानवे में एडमिशन ले सकते हैं, है ना। बहुत सारे स्टूडेंट ने ले लिया है, अब आपकी बारी, आप भी ले सकते हैं। आपको अगर अच्छी तैयारी करना है, है ना, तो सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को आज ही डाउनलोड कर लें। लाइव क्लासों के माध्यम से, रिकॉर्डेड क्लासों के माध्यम से, निचोड़ क्लास के माध्यम से, ट्रिकी वीडियो और दोस्तों टॉपिक वाइज टेस्ट के माध्यम से आपका अध्ययन बेहतर होगा, है ना। तो जिन भी साथियों को स्टार्ट दोस्तों पढ़ना है और शुरुआत से पढ़ना है तो शुरुआत से ये बैच स्टार्ट हो चुका है, है ना। आप भी पढ़ सकते हो दोस्तों, शुरुआत से अध्ययन कर सकते हो। तो आज ही दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप डाउनलोड करें और दोस्तों इस कोर्स से जुड़ने के लिए आप जुड़ सकते हो, ठीक है। बहुत बढ़िया, तो स्टार्ट करते हैं आज का ये सेशन। सभी लोग लाइक जरूर कर देना दोस्तों जल्दी से। अजगर करे ना चाकरी और पंछी करे ना काम, किसने कहा है? 186 का उत्तर आपको बताना है। ये पंक्ति किसकी है बताइए। अजगर करे ना चाकरी, पंछी करे ना काम, ये पंक्ति किसकी है? तुलसीदास की, सूरदास की, रैदास या फिर मलूक दास की। ये पंक्ति आपको चयन करना है दोस्तों कि इस पंक्ति के जो रचनाकार हैं वो कौन है। जल्दी से बताएँगे सभी लोग, इस पंक्ति के रचनाकार कौन माने जाते हैं। अजगर करे ना चाकरी और पंछी करे ना काम। और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर ये जो पंक्ति है ना तो तुलसीदास की है, ना सूरदास की है, ना रैदास की है, ये पंक्ति है मलूक दास की। यानी कि आपका उत्तर चार नंबर की ओर चला जाता है, चार नंबर आपका सही हो जाता है। रज्जब अली खां के गुरु कौन थे? रज्जब के गुरु कौन थे? जल्दी से बताना है दोस्तों। और रज्जब ने दो क्वेश्चन यहां से आपसे पूछे जाएंगे, तो आपको बताना रज्जब के गुरु कौन थे? नानक थे, दादू दयाल थे, रैदास थे या फिर मलूक दास थे। रज्जब के गुरु कौन थे? ये क्वेश्चन आपको बताना है। और दोस्तों लाइक जरूर कर देना, सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप को जरूर डाउनलोड कर लेना सभी लोग, है ना। अच्छा क्वेश्चन है और आप लोगों ने बिल्कुल अच्छा बताया है, उत्तर बताया है कि सर रज्जब के जो गुरु माने जाते हैं वो माने जाते हैं दोस्तों कौन? दादू दयाल। दादू दयाल माने जाते हैं। राइट आंसर है बी नंबर आपका बिल्कुल सही है। लेकिन एक क्वेश्चन और पूछा जाता है दोस्तों कि दादू दयाल की बानियों का संकलन, दादू दयाल की बाणी का संकलन रज्जब ने किस नाम से किया था? ये क्वेश्चन आपको बताना है। दादू दयाल की वाणी का संकलन रज्जब ने किस नाम से किया था, ये आपको बताना है। जल्दी से सभी लोग बताएँगे। ये प्रश्न आपके लिए दिया गया है फटाफट से। अगला क्वेश्चन है दोस्तों, है ना, सबंगी रचना किसकी है बताना है आपको। रज्जब की, दादू दयाल की, रैदास या फिर पीपा की, बताएँ। बहुत बढ़िया आंसर बताया है अनूप राजपूत जी, वेरी गुड, है ना। ममता जी, अंग बधु नाम से, किस नाम से किया था रज्जब ने? अंग बधु नाम से किया था, ये आपको याद रख लेना है। दादू दयाल की वाणियों का संकलन रज्जब ने किया था अंग बधु नाम से। क्या नाम से किया था? अंग बधु नाम से, हरडेवानी नाम से नहीं, अंग बधु नाम से किया था, जो आपका बिल्कुल सही है। अब आपको बताना है कि हरडे बानी नाम से किसने किया, ये भी क्वेश्चन आता है। दादू की वाणियों का संकलन हरडे बानी नाम से किसने किया, ये भी आपको बताना है, है ना। सबंगी आपसे पूछा गया कि ये जो रचना है ये रचना किसकी है, तो ये रचना दोस्तों रज्जब की है। रज्जब के गुरु का नाम क्या था? रज्जब के गुरु का नाम था दोस्तों, क्या था रज्जब के गुरु का? रज्जब के गुरु का नाम था नानक, ठीक है, आपको सभी को पता है, वेरी गुड। अब आपको हरडे बानी नाम से बताना है किसने दादू की रचनाओं का संकलन हरडे बानी नाम से किसने किया था, ये क्वेश्चन भी आता है। जल्दी से आपको बताना है। अगला क्वेश्चन है, गोस्वामी तुलसीदास ने रामचरितमानस की रचना किस संवत में की थी? संवत पूछा गया है आपसे। बहुत बढ़िया आंसर आया है कि सर संतदास और जगनदास। किस नाम कौन ने किया था? संतदास, संतदास और जगनदास। संतदास और जगनदास ने दोस्तों, जगनदास ने ये जो है हरडे बानी नाम से दादू की वाणियों का संकलन किया था, जबकि अंगबधु नाम से, अंगबधु नाम से दोस्तों रज्जब ने दादू की वाणियों का संकलन किया था। गोस्वामी तुलसीदास की ये रचना है दोस्तों रामचरितमानस, आपको पता है इसमें कितना समय लगा था, ये भी सभी लोग बताना। इसका आपने संवत पूछा गया तो संवत सीता आपको लगाना है, संवत सोलह सौ इकतीसा, है ना। और दोस्तों अगर ईस्वी की बात होगी तो पंद्रह सौ चौहत्तर, ठीक है, वेरी गुड आंसर। अब आपको बताना है कि रामचरितमानस में कितना समय लगा था, कमेंट में सभी लोग बताएँगे। अगला क्वेश्चन है, रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा क्या है? रहीम कृत मदनाष्टक की भाषा क्या? इतना अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों। रहीम की एक रचना है मदनाष्टक, सबसे बड़ी बात तो यही आंसर आपको याद रखना है। प्रश्न ये भी पूछा जाता है कि मदनाष्टक के रचनाकार कौन है, तो आपको बताना रहीम है। अब रहीम की जो मदनाष्टक भाषा है, इसकी भाषा क्या है, ये भी आपको बताना है।
सभी लोग वीडियो को लाइक ज़रूर करेंगे, है ना? और सभी लोगों ने बताया है कि सर दो वर्ष सात माह है और 26 दिन। दो वर्ष सात माह और 26 दिन ये समय लगा था रामचरितमानस की रचना में, है ना? संवत 1631 इसका रचना काल माना जाता है। और यहाँ पर आपने जो उत्तर चयन किया है दोस्तों, वो उत्तर बताया है कि सर मदनाष्टक की भाषा खड़ी बोली है। क्या है? खड़ी बोली, यानी कि आपका ये नंबर बिल्कुल सही होता है, ये नंबर आपका सही हो जाता है। ठीक है, अगला क्वेश्चन बताना है, सूरदास की अधिकतर रचनाएँ किस भाषा में हैं? सूरदास की अधिकतर रचनाएँ किस भाषा में हैं? आपको चयन करना है, खड़ी बोली में है, अवधि में है, ब्रज में है या फिर राजस्थानी में है। सूरदास की अधिकतर रचनाएँ किस भाषा में हैं? प्रश्न क्रमांक 191 का उत्तर बताना है। एक बार लाइक ज़रूर कर देना सभी मित्रों का, है ना, मित्रों को दोस्तों। और सूरदास की भाषा, सूरदास जी के बारे में अपन पढ़ते हैं कि सर ये बात्सल्य के चितेरे कवि कहे जाते हैं, ये बात्सल्य सम्राट कहे जाते हैं, बात्सल्य का एक कोना कोना झांक के आए हैं, इनके गुरु का नाम वल्लभाचार्य है, है ना। ये दोस्तों कृष्ण काव्य धारा के प्रमुख माने जाते हैं। इनकी रचनाएँ सूर सागर, है ना, सूर सारावली साहित्य लहरी मानी जाती हैं। और यहाँ पर आपको पता है कि सूरदास की अधिकतर जो रचनाएँ हैं वो रचनाएँ हैं ब्रज, ब्रज भाषा में है, यानी कि आपका तीन नंबर जो सी नंबर है वो सही हो जाएगा। मेला आंचल उपन्यास किस अंचल से जुड़ा है दोस्तों? मेला आंचल उपन्यास के रचनाकार आपको पता होनी चाहिए। सबसे बड़ा ये दोस्तों बहुत ही आपको पता है कि मेला आंचल किस प्रकार का उपन्यास माना जाता है, वो भी आपको लिखना है। जब तक मैं आपको एक क्वेश्चन बताता हूं कि फणीश्वरनाथ रेणु इसके रचनाकार हैं, किसके? मेला आंचल के। आपको दो क्वेश्चन बताना है कि ये मेला आंचल में विशेष क्या है दोस्तों और ये किस अंचल से संबंधित उपन्यास माना जाता है। बुंदेलखंड से संबंधित, पूर्णिया छत्तीसगढ़ या फिर दोस्तों अवध से संबंधित माना जाता है। कमेंट में आपको लिखना है। और बहुत अच्छा आंसर आया सभी लोगों का कि सर जो मेला आंचल है ये कैसा उपन्यास है, जल्दी से बताइए। ये पूर्णिया, बिहार के पूर्णिया से संबंधित है, पूर्णिया अंचल से संबंधित है दोस्तों। ये बी नंबर है। जब आपसे क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम आंचलिक उपन्यास कौन सा है, तब आप उत्तर लगाते हो मेला आंचल। रचनाकार कौन है? फणीश्वरनाथ रेणु। ये इसका संबंध है पूर्णिया से, है ना, बिहार के पूर्णिया अंचल से संबंधित है। नेक्स्ट है पद्माकर की रचना कौन सी है? पद्माकर की रचना कौन सी मानी जाती है दोस्तों? एक रचना तो इनकी अपन ने पढ़ा था प्रबोध पचासा, एक रचना पूछी जाती है इनकी प्रबोध पचासा, किसकी? पद्माकर की, प्रबोध पचासा। लेकिन पद्माकर की रचना यहाँ पर पूछा गया। ये चार हैं दोस्तों, प्रेम वाटिका, ललित ललाम, कवि प्रिया या फिर जगत विनोद। कौन सी रचना है जो दोस्तों पद्माकर जी की मानी जाती है? सभी लोग बताएँगे। वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, अपने मित्रों तक एक बार शेयर कर दें और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो सेल्फ स्टडी क्लासेस से एडमिशन ले सकते हैं। अभी निचोड़ क्लासें चल रही हैं, यानी कि हिंदी साहित्य में स्पेशल क्या है है ना, वो क्लासें लाइव क्लासें चल रही हैं, वो क्लासें से आप जुड़ सकते हैं। हिंदी साहित्य में टेस्ट सीरीज़ में दोस्तों आप भाग ले सकते हो उसी में, है ना। हिंदी साहित्य में दोस्तों शुरुआत से अध्ययन भी आप कर सकते हो, बहुत अच्छा। और पद्माकर की रचना कौन सी है ये आपसे पूछा गया, तब आपका सीधा उत्तर चार नंबर चला जाता है। जगत विनोद, कई बार ये पूछा गया, जगत विनोद के रचनाकार कौन है? पद्माकर। प्रबोध पचासा किसकी रचना है? पद्माकर की। वेरी गुड आंसर। लहर किस विधा की रचना है दोस्तों? ये लहर पूछी गई, लहर बताना है। लहर में दोस्तों चार लंबी कविताएँ संकलित मानी जाती हैं, तो आपको बताना है, तो जल्दी से बताओ, सभी लोग बताएँगे। और आपको पता है एक दोस्तों आपने प्रलय की छाया पढ़ी होगी, प्रलय की छाया, है ना। और लहर किस विधा की रचना है, ये विधा आपसे पूछा गया। अब विधा पूछा गया है तो जल्दी से कमेंट भी आपका आ जाना चाहिए। जिन भी साथियों ने लाइक नहीं किया वो लाइक करके सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना दोस्तों। और लहर किस विधा की रचना मानी जाती है ये आपको चयन करना है। तो बोले सर एक काव्य विधा की रचना है और इसमें चार लंबी दोस्तों कविताएँ संकलित हैं और इसमें सबसे बड़ी है कौन सी? प्रलय की छाया। प्रलय की छाया, इसको भी अपन को याद करना है। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब की गई थी? प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब की गई थी दोस्तों, है ना? भारत में आपको बताना है कब की गई थी। प्रश्न अच्छा है, वीडियो को लाइक करना है, अपने मित्रों तक शेयर ज़रूर करना है और जिन भी साथियों को एडमिशन लेना है वो एडमिशन ज़रूर लेंगे, ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और दोस्तों मेरा जो नंबर है वो नंबर है nine zero nine eight six zero nine two और नाइन वन, ये हमारा कॉलिंग नंबर है। और व्हाट्सएप नंबर है दोस्तों कौन सा? बासठ तिरसठ तैतीस ज़ीरो पांच और छियासी, ये व्हाट्सएप नंबर है और एक कॉलिंग नंबर है, ठीक है। तो प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना कब हुई थी? तो आपको पता 1936 में हुई थी, यानी कि आपका जो बी नंबर है वो बिल्कुल सही है। लखनऊ में इसका प्रथम अधिवेशन हुआ था। नागार्जुन किस वर्ग के कवि हैं ये भी आपको नीचे नंबर चल रहे हैं दोस्तों, एक व्हाट्सएप नंबर और एक कॉलिंग नंबर, दोनों नंबर चल रहे हैं, है ना।
नागार्जुन किस वर्ग के कवि माने जाते हैं, ये आपको बताना है। प्रगतिशील लेखक संघ की स्थापना 1936 में हुई थी और 1936 में दोस्तों इसका प्रथम अधिवेशन लखनऊ में हुआ था और लखनऊ में इसके प्रथम जो अध्यक्ष थे वो थे कौन? प्रेमचंद जी, है ना। नागार्जुन किस वर्ग के कवि हैं? छायावादी हैं, प्रगतिवादी हैं, प्रयोगवादी हैं या फिर दोस्तों द्विवेदी युगीन कवि हैं। कैसे हैं नागार्जुन? मैंने कई बार आपको बता दिया कि नागार्जुन दोस्तों इनका जन्म कब हुआ था? नागार्जुन का 1911 में हुआ था। 1911 में नागार्जुन का जन्म हुआ। ये जो नागार्जुन है दोस्तों, इन्होंने भी आंचलिक उपन्यास लिखे हैं नागार्जुन ने, लेकिन आपको पता होगा कि नागार्जुन को आधुनिक काल का कबीर कहा जाता है। क्या कहा जाता है इन्हें? आधुनिक काल का कबीर कहा जाता है। और आपसे सीधा क्वेश्चन पूछा गया तो ये प्रगतिवादी माने जाते हैं। और जब बात प्रगतिवाद की आती है तो प्रगतिवाद मार्क्सवाद से प्रभावित माना जाता है। प्रगतिवाद की बात आती है तो प्रगतिवाद के प्रवर्तक पंत माने जाते हैं। इनको थोड़ा थोड़ा याद भी करते जाना है। कविता की तीसरी आंख के रचनाकार कौन है, ये आपको बताना है। 197 का उत्तर आपको चयन करना है। शेरजंग गर्ग है, मृदुला गर्ग है, प्रभाकर श्रोत्रिय या फिर इनमें से कोई नहीं है। कविता की तीसरी आंख, कविता की तीसरी आंख के रचनाकार कौन है, इसकी रचना किसने की? अच्छा क्वेश्चन है, वीडियो को लाइक जरूर करेंगे और शेयर भी आपको कर देना है अपने मित्रों तक, जल्दी से करें सभी लोग। इतना अच्छा क्वेश्चन आपसे पूछा गया दोस्तों, और वीडियो को लाइक जरूर करना है। और मॉडल पेपर को जिनमें एडमिशन लेना है मॉडल पेपर में दोस्तों, वो मॉडल पेपर में भी एडमिशन आप ले सकते हैं। कविता की तीसरी आंख, और अच्छा क्वेश्चन है, ये पूछा भी गया है और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है कि सर कविता की तीसरी आंख प्रभाकर श्रोत्रिय माने जाते हैं, प्रभाकर श्रोत्रिय माने जाते हैं। और आपका तीन नंबर प्रभाकर श्रोत्रिय आपका बिल्कुल सही है, very good answer. C number आपका बिल्कुल सही। अगला क्वेश्चन है, मल्लिका किस नाटक की पात्र है? मल्लिका किस नाटक की पात्र है? माधवी है ना, सूर्य की अंतिम किरण से सूर्य की पहली किरण तक, आषाढ़ का एक दिन या फिर आठवां सर्ग। मल्लिका किस नाटक की पात्र है? जल्दी से आपको चयन करना है, जल्दी से बताना है, है ना। उत्तर आपका क्या हो जाएगा? मल्लिका किस नाटक की पात्र हैं, ये आपको चयन करना है। वीडियो को एक बार लाइक जरूर कर देना है मित्रों और शेयर जरूर कर दें, है ना। तो ये अच्छा क्वेश्चन आया है और मल्लिका आपको पता है कि सर ये आषाढ़ का एक दिन, आषाढ़ का एक दिन की पात्र है और ये आषाढ़ का एक दिन दोस्तों कालिदास के जीवन पर आधारित है।
एक क्वेश्चन आता है, कालिदास के जीवन पर आधारित कौन सा नाटक है? तो आषाढ़ का दिन। इसके रचनाकार कौन है? बोले सर इसके रचनाकार माने जाते हैं मोहन राकेश। आषाढ़ का एक दिन। वेरी गुड, सभी लोगों ने लाइक कर दिया है, बहुत बढ़िया। कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि हैं? अच्छा क्वेश्चन, कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि माने जाते हैं? सभी लोग बताएं, तार सप्तक, दूसरा, तीसरा या फिर चौथा आपको बताना है, उत्तर क्या हो जाएगा। बहुत अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, और वीडियो को लाइक जरूर करना है, शेयर कर देना अपने मित्रों तक। कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि हैं? और जिन भी साथियों ने अभी तक self study classes app download नहीं किया तो क्यों नहीं किया, करें जल्दी से, प्ले स्टोर में सर्च करें सेल्फ स्टडी क्लासेस, है ना। और कुंवर नारायण किस सप्तक के कवि हैं, इसका उत्तर सीधा सीधा आपको बताना है। तो अपन ने पढ़ा था प्रयाग के कुंवर केदार विजय कीर्ति के मद में सर्वेश्वर बने, एक ट्रिक निकाली थी, तो आपने उत्तर लगाया कि सर ये प्रयाग के कुंवर केदार तीसरा यानी कि तीसरे तार सप्तक से संबंधित हैं। सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है जो आपने राइट आंसर बताया है। हरी घास पर क्षणभर किस रचना की, किस रचनाकार की रचना है? हरी घास पर क्षणभर के रचनाकार कौन है, इसका आंसर आपको बताना है। जल्दी से बताएंगे सभी लोग, वीडियो को एक बार लाइक करते हुए शेयर करते रहें अपने मित्रों को, ठीक है। हरी घास पर क्षण भर इसके रचनाकार कौन माने जाते हैं? और दोस्तों ये जो हरी घास पर क्षणभर है, ये जो रचना है, ये रचना आपने बिल्कुल सही बताया। बोले सर अज्ञेय लगा दो, है ना। अज्ञेय के लिए आपसे अगर कभी पूछा जाए कि इन्हें ज्ञानपीठ पुरस्कार किस रचना के लिए मिला, अज्ञेय के लिए अगर पूछा जाए कि इन्हें साहित्य अकादमी पुरस्कार किस रचना के लिए मिला, तो इन दोनों प्रश्नों का उत्तर आपको ही बताना है, है ना। जिनसे बनता है वो बताएं। और हिंदी काव्य मासलवाद के प्रवर्तक कौन माने जाते हैं? मासलवाद, मासलवाद के प्रवर्तक कौन है आपको बताना है। अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों, है ना। एक क्वेश्चन पूछा जाता है हालावाद के प्रवर्तक कौन है? तो हालावाद के तो सभी को पता है कि सर हल्ला करते हैं कौन, बच्चे, तो बच्चन हो जाएंगे। हल्लाबाद बच्चन, हल्लाबाद बच्चन करते ना हल्ला, तो हल्लाबाद बच्चन, हरिवंश राय बच्चन हालावाद के प्रवर्तक हैं। मासलवाद के प्रवर्तक आपको बताना है कौन है, जल्दी बताएंगे। और बहुत अच्छा क्वेश्चन आया है, सभी लोगों ने बताया है। बोले सर मासलवाद की बात करोगे तो रामेश्वर शुक्ल अंचल, रामेश्वर शुक्ल अंचल, यानी कि आपका जो ए नंबर है वो बिल्कुल सही है। हालावाद के प्रवर्तक हरिवंश राय बच्चन, ये आपके दोस्तों क्वेश्चन सही हो जाते हैं। अगला क्वेश्चन, प्रगतिवाद का आधार क्या है? प्रगतिवाद का आधार क्या है, ये क्वेश्चन आपसे पूछा गया। प्रगतिवाद का आधार पूछा गया, तो प्रगतिवाद का आधार क्या माना जाएगा, बताएं जल्दी से।
प्रगतिवाद का आधार पूछा गया तो इसका आंसर आपको चयन करना है। ऐसा क्वेश्चन आता है दोस्तों, तो प्रगतिवाद का आधार क्या है बताइए। ये क्वेश्चन शायद 202 डाउट्स में लिया था किसी ने, है ना, लेकिन यहां पर आपको उत्तर बताना है। बताएं कौन कौन सही बता रहा है। प्रगतिवाद का आधार क्या है? और ये तो है नहीं रहस्यवाद, ये हालावाद भी नहीं है, ये प्रकृतिवाद भी नहीं है। उत्तर क्या होगा? उत्तर होगा द्वंद्वात्मक भौतिकवाद। द्वंद्वात्मक भौतिकवाद यानी कि आपका डी नंबर, सीधा सीधा आंसर डी बिल्कुल सही हो जाएगा। द्वंद्वात्मक दोस्तों भौतिकवाद ये प्रगतिवाद का आधार माना जाता है। अगले क्वेश्चन की ओर बढ़ेंगे। रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति कौन सी है? दिनकर की काव्य कृति आपको बताना है। लोकायतन है, कुरुक्षेत्र है, आर्यावर्त है या फिर उन्मुक्त है, है ना। ये चार विकल्प हैं दोस्तों, और आपको बताना है, है ना, कि रामधारी सिंह दिनकर की काव्य कृति कौन सी मानी जाती है। फटाक से आप लोग लिखेंगे, वीडियो को एक बार लाइक कर देना, अपने मित्रों तक शेयर जरूर करते रहें दोस्तों, है ना। और दिनकर जी का मैंने कई बार आपको बताया कि सर 1908 में तो दिनकर का जन्म हुआ, परशुराम की प्रतीक्षा इनकी रचना मानी जाती है, है ना। रामधारी सिंह दिनकर की दोस्तों उर्वशी एक रचना मानी जाती है जिसे ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था। रामधारी सिंह दिनकर की एक रचना है कौन सी? कुरुक्षेत्र। कुरुक्षेत्र है, जबकि लोकायतन ये महाकाव्य दोस्तों किसका? पंत जी का महाकाव्य है, है ना, ये भी आपको पता है। नेक्स्ट प्रश्न की ओर बढ़ेंगे। गोरखबानी का संपादन किसने किया? गोरखबानी का संपादन किसने किया? इतना अच्छा क्वेश्चन है। गोरखबानी का संपादन किसने किया था? ये क्वेश्चन कई बार आया है। हजारी प्रसाद द्विवेदी ने, राहुल सांकृत्यायन ने, पीतांबर दत्त बड़थ्वाल या फिर रामचंद्र शुक्ल ने। गोरखबानी का संपादन करने वाले जो दोस्तों यहां पर जो विद्वान है वो विद्वान कौन है? ये क्वेश्चन का आंसर आपको चयन करना है। अच्छा प्रश्न है, लाइक कर देना है। गोरखबानी का संपादन आपको बताना है कि इसका संपादन किसने किया, और सीधा उत्तर आपका जाता है, क्या जाता है? बहुत बढ़िया आंसर, बोले सर पीतांबर दत्त बड़थ्वाल ने गोरखबानी नाम से ये दोस्तों इन्होंने किया था, संपादन इन्होंने किया था, ठीक है। और सी नंबर आपका बिल्कुल हो जाएगा। सिद्ध साहित्य में सिद्धों की संख्या कितनी मानी? इतना सरल क्वेश्चन पूछा गया, बोले सर इतना सरल क्वेश्चन, मैंने कहा हाँ सिद्धों की संख्या आपको बतानी है, है ना। सिद्धों की भाषा को दोस्तों संधा भाषा कहा जाता है। संधा भाषा क्या कहा जाता है? संधा भाषा कहा जाता है। कई विद्वानों ने इसे संध्या भाषा भी कहा है, कई विद्वानों ने संध्या भाषा कहा है, अधिकांश विद्वानों ने संधा भाषा मानते हैं, है ना। और सिद्ध साहित्य में सिद्धों की संख्या कितनी मानी जाती है? और आपका उत्तर हो जाएगा सिद्धों की संख्या, बोले सर चौरासी। फिर नाथों की संख्या अगर पूछ लिया जाए कभी तो नाथों की संख्या नौ, सिद्धों की चौरासी, ठीक है।
आलवार भक्तों की संख्या बारह, नयनारों की संख्या तिरसठ। ये संख्या भी आपको याद रखना है। ये चार क्वेश्चन आपके यहाँ से बन गए। एक तो सिद्धों की संख्या चौरासी, नाथों की संख्या नौ, आलवारों की संख्या बारह, नयनारों की संख्या तिरसठ। ठीक है, वेरी गुड। अगला क्वेश्चन, नरोत्तम दास की प्रसिद्धि, प्रसिद्ध रचना का नाम बताना है। नरोत्तम दास, नरों में उत्तम है जो, वो है नरोत्तम दास। इनकी प्रसिद्ध रचना का नाम आपको बताना है। लाइक ज़रूर करते रहिए सभी लोग, है ना। और दोस्तों आपको वीडियो को शेयर कर देना है और आगे बढ़ते जाना, अपने मित्रों तक शेयर करते रहें। और जिन भी साथियों को दोस्तों अब लास्ट मंथ में दोस्तों अंतिम क्षणों में जब परीक्षाएँ आपके एक दो महीना के अंतर होने वाली हैं सभी परीक्षाएँ, है ना, तब आपको अध्ययन बहुत अच्छे करने की ज़रूरत है। और नरोत्तम दास की प्रसिद्ध रचना का नाम क्या है, तो आपने राइट आंसर लगा दिया सुदामा चरित, यानी कि टू नंबर आपका बिल्कुल सही है। कई बार क्वेश्चन पूछा गया, जितना सरल क्वेश्चन उतनी बार पूछा भी गया है, है ना। प्रसाद की गुंडा कहानी में भारतीय इतिहास के किस युग का चित्रण है? बहुत बढ़िया आंसर, गुंडा कहानी है किसकी? प्रसाद। गुंडा क्या देते हैं? गुंडा प्रसाद देते, बोलते ना गुंडों ने मारा, ऐसा बोलते गुंडों ने मारा। बोले सर गुंडा प्रसाद दे देते हैं थोड़ा सा। तो गुंडा किसकी कहानी है? ये प्रसाद की कहानी है। अब आपको बताना है कि जो गुंडा प्रसाद की कहानी है इसमें किससे, किस शासन का भारतीय इतिहास का चित्रण किया गया है, किस युग का चित्रण किया गया? सल्तनत युग का, मुगल काल का, विक्टोरिया का शासन है, या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी का समय? कौन सा वर्णन किया गया है, ये आपको चयन करना है और उत्तर बिल्कुल सीधा चला जाएगा। बोले सर प्रसाद की जो गुंडा कहानी है, गुंडा कहानी में उत्तर चला जाएगा East India Company. East India Company का दोस्तों इसमें समय का क्या किया गया है, इसमें चित्रण किया गया, यानी कि उत्तर आपका चार नंबर बिल्कुल सही है। जिन्होंने चार बताया उनका आंसर बिल्कुल सही हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है, जैनेन्द्र को मानव जीवन दर्शन का सबसे बड़ा कहानीकार किसने कहा? जैनेन्द्र को मानव जीवन दर्शन का सबसे बड़ा कहानीकार किसने माना है, इसको आपको बताना है। गीतिका जी बताइए, जैनेन्द्र को मानव जीवन का दर्शन सबसे बड़ा कहानीकार किसने माना है? नामवर सिंह ने माना है, या फिर दोस्तों नगेंद्र ने, नगेंद्र ने माना है, या रामविलास शर्मा या लक्ष्मी नारायण लाल। जैनेन्द्र को मानव जीवन दर्शन का सबसे बड़ा कहानीकार किसने माना है, ये क्वेश्चन आपको बताना है। इतना अच्छा क्वेश्चन है। जैनेन्द्र कुमार के बारे में आज जानते हैं दोस्तों, ये मनोविश्लेषणवादी उपन्यासकार भी माने जाते हैं, है ना। तो यहाँ पर जैनेन्द्र को मानव जीवन दर्शन का ये क्वेश्चन है और ये क्वेश्चन आपका सीधा चला जाता है लक्ष्मी नारायण लाल ने। लक्ष्मी नारायण लाल ने यानी कि डी नंबर, इन्होंने जैनेन्द्र को मानव जीवन दर्शन का सबसे बड़ा कहानीकार माना है, यानी कि लक्ष्मी, यानी कि डी, डी आपका लक्ष्मी नारायण लाल बिल्कुल सही है। इनमें से कौन शिशु संवेदना की कहानी नहीं है? शिशु संवेदना की कहानी कौन सी नहीं है? नादान दोस्त, चोरी, कजाकी या फिर दो सखियाँ। शिशु संवेदना की कहानी कौन सी नहीं है? इसका उत्तर आपको लगाना है, इसका उत्तर आपको बताना है। वीडियो को लाइक और शेयर करते रहें अपने मित्रों तक, इसी प्रकार से अध्ययन करते रहें। और दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस जो कि आपके प्रति प्रतिबद्ध है, हमेशा निरंतर इस क्लास को कभी आपने मिस नहीं देखा होगा कि ये क्लास ना चली हो। कंटिन्यू चल रही दोस्तों ये क्लास आप लोगों के लिए। इनमें से कौन शिशु संवेदना की कहानी नहीं है? नहीं है पूछा तो आपका उत्तर है दो सखियाँ। दो सखियाँ ये शिशु संवेदना से संबंधित कहानी नहीं है, यानी कि आपका चार नंबर बिल्कुल सही हो जाएगा। महादेवी ने गौरा संस्मरण किस पर लिखा? गौरा संस्मरण किस पर लिखा? गिलहरी पर, गाय पर, हिरनी पर, या फिर इनमें से कोई नहीं? गौरा। इतना अच्छा क्वेश्चन है दोस्तों कि महादेवी ने गौरा संस्मरण किस पर लिखा है? किस पर लिखा? बताइए कुरैशी जी, बताएँ, गिलहरी, गाय या फिर हिरनी या फिर इनमें से कोई नहीं। सभी लोगों को बताना है और सीधा सीधा आंसर कि महादेवी ने जो गौरा संस्मरण लिखा दोस्तों, ये गौरा संस्मरण लिखा किसके ऊपर? किसके ऊपर लिखा है? प्रश्न क्रमांक 210 और इतना अच्छा आंसर आप लोगों का आया है कि सर ये गाय के ऊपर लिखा गया, यानी कि टू नंबर गाय आपका बिल्कुल सही हो जाएगा, बी नंबर आपका राइट आंसर हो जाएगा। वेरी गुड। नेक्स्ट है सुंधिया उस चंदन के वन की किसकी रचना है? इतना अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, सुधिया उस चंदन के वन की ये रचना के रचनाकार कौन है? बनारसी दास चतुर्वेदी, विद्या निवास मिश्र, विष्णुकांत या फिर दोस्तों कुबेरनाथ राय। सुधिया उस चंदन के वन की के रचनाकार कौन माने जाते हैं और ऐसे कितने कितने साथी हैं जिन्होंने अभी तक self study classes app download नहीं किया? ऐप डाउनलोड कर लें, आपका ही भला होगा। जिनको एडमिशन लेना वो एडमिशन लें, जिनको फ्री में टेस्ट देना है वो फ्री में दो, दोस्तों ट्वेंटी ट्वेंटी टेस्ट चलती है, उस टेस्ट सीरीज में भी आप ले सकते हैं। और सुधियां उस चंदन के वन की ये जो पंक्ति है, ये पंक्ति किसकी है बताएँ सभी लोग। और अधिकांश लोगों ने जो उत्तर लगाया है वो लगाया है विष्णुकांत। किसकी पंक्ति है दोस्तों? ये विष्णुकांत की पंक्ति है, है ना, सुधियां उस चंदन के वन की। ठीक है, तो आपका उत्तर सी की तरफ जाता हुआ सी नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाएगा। नेक्स्ट आपको बताना है रश्मि मानसा नामक आलोचना पुस्तक के लेखक कौन है? बताएँ, रश्मि मानसा नामक आलोचना पुस्तिका के लेखक कौन है? डॉक्टर नगेंद्र हैं, डॉक्टर नामवर से हैं, आचार्य शुक्ल हैं, या फिर दोस्तों आपको बताना है, है ना, डॉक्टर विद्यानिवास मिश्र में बहुत सारे लोग कंफ्यूज हो गए, है ना।
कंफ्यूज हो गए ना? वेरी गुड, बहुत बढ़िया। अब यहां कर बताना है आपको, ये बताएंगे सभी लोग कि रश्मि मानसा नामक आलोचना पुस्तिका के लेखक कौन है। आपको पता है दोस्तों, जो हमारे पेड मेंबर साथी हैं जिन्होंने कोर्स लिया है, उनके लिए दो थर्टी पर निचोड़ क्लास होती है, लाइव क्लास। पांच बजे ये विस्तृत अध्ययन वाली लाइव क्लास होती है। साढ़े छह बजे दोस्तों उनके लिए शुरुआत से अध्ययन करवाया जा रहा है हिंदी साहित्य के इतिहास से। तो ये तीन क्लासें तो ऑलरेडी उनके लिए लाइव क्लासें चल ही रही हैं। रश्मि मानसा नामक आलोचना पुस्तिका के रचनाकार कौन है, ये आपसे पूछा गया, तब आपका राइट आंसर रामचंद्र शुक्ल की ओर चला जाता है। सी नंबर चला जाता है, मानस का हंस उपन्यास के लेखक कौन है? मानस का हंस अमृतलाल नागर, यशपाल, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर रेणु। मानस का हंस ये किसका उपन्यास है? मानस का हंस, और इतना अच्छा क्वेश्चन है, सभी से बनेगा, सभी लोग लाइक जरूर करना एक बार, है ना। मास्टर अधिगम जी लाइक कर दें जल्दी से वीडियो को। और यहां पर देखो, मानस का हंस ये जो उपन्यास है, ये उपन्यास है किसका? बोले सर अमृतलाल नागर, अमृतलाल नागर, यानी कि ये शुक्ल जी का तो नहीं है? बोले नहीं है। बोले सर ये मानस का हंस है अमृतलाल नागर, है ना। नेक्स्ट है महाकवि सूरदास किसकी आलोच्य कृति है? आलोचना कृति बताना, महाकवि सूरदास ये किसकी आलोच्य कृति है? दो सौ चौदह कबीर तो आपको पता है, कबीर नामक एक कृति लिखी दोस्तों, आलोचनात्मक कृति हजारी प्रसाद द्विवेदी से, लेकिन महाकवि सूरदास ये किसकी आलोच्य कृति है ये आपको बताना है। तो सभी साथी बताएंगे महाकवि सूरदास किसकी आलोच्य कृति मानी जाती है। हजारी प्रसाद द्विवेदी, जिनका जन्म उन्नीस सौ सात में हुआ था। द्विवेदी के बारे में आप बहुत अच्छे से जानते हैं, है ना। तो आचार्य नंददुलारे वाजपेयी, आचार्य रामचंद्र शुक्ल या फिर डॉक्टर नगेंद्र। महाकवि सूरदास ये जो लिखी है आलोच्य कृति, ये आलोच्य कृति है दोस्तों किसकी? अपने आचार्य दोस्तों आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी, आचार्य नंद दुलारे वाजपेयी की ये कृति मानी जाती है। यानी कि आपका उत्तर सी की तरफ जाता है, महाकवि सूरदास। महाकवि सूरदास नामक एक आलोच्य कृति इन्होंने लिखी है, वो लिखी है दोस्तों नंद दुलारे वाजपेयी जी ने, ठीक है। वाजपेयी जी ने कबीर नाम से हजारी प्रसाद द्विवेदी ने लिखी थी, ठीक है। तो ये आपका एक दोस्तों इन्होंने भी लिखी है नंद दुलारे वाजपेयी ने महाकवि सूरदास, ठीक है, इस प्रकार से महाकवि सूरदास नाम से, ठीक है। अगला क्वेश्चन, आजादी के बाद हिंदी कहानी के क्रम में दोस्तों, हिंदी कहानी के क्रम में पहला क्रम कौन सा है? पहला क्रम आपको बताना है, बताइए। आजादी के बाद हिंदी कहानी के क्रम में पहला क्रम कौन सा है? आ कहानी है, नई कहानी है, सचेतन कहानी है या फिर समानांतर कहानी है?
प्रश्न क्रमांक 215 215 में सभी लोग बताएँगे, आज़ादी के बाद, आज़ादी के बाद, ये बताओ जल्दी, आज़ादी के बाद हिंदी कहानी के क्रम में पहला क्रम कौन सा है? पहला क्रम कौन सा है? नई कहानी, सचेतन कहानी, समानांतर समांतर कहानी, पहला क्रम कौन सा माना जाएगा? बताएँ। आज़ादी के बाद इतना अच्छा क्वेश्चन है और बहुत सारे लोग बता रहे हैं नई कहानी, कुछ लोग बता रहे हैं सचेतन कहानी, लेकिन आपका उत्तर है नई कहानी, है ना? यानी कि आपका दो नंबर बिल्कुल सही है, टू नंबर आपका राइट आंसर हो जाता है। वेरी गुड आंसर। हिंदी भाषा का उद्गम और विकास के लेखक कौन है? इतना अच्छा क्वेश्चन पूछा गया, हिंदी भाषा का उद्गम और विकास। अब देखो कितने लोग सही उत्तर बताते हैं। हिंदी भाषा का उद्गम और विकास के लेखक कौन माने जाते हैं? कंफ्यूज, कंफ्यूज, बताइए। हिंदी भाषा का उद्गम और विकास के लेखक कौन माने जाते हैं? नगेंद्र हैं, रामचंद्र शुक्ल हैं, उदय नारायण तिवारी या फिर हजारी प्रसाद द्विवेदी, है ना? पूरा इंतजार करेंगे इस, इस प्रश्न का उत्तर बताने के लिए, तो बताएँ हिंदी भाषा का उद्गम और विकास के लेखक कौन है? लेखक कौन है? देखते हैं कौन कौन बता रहा है। बहुत सारे लोग इसमें सीधा सीधा उत्तर मारेंगे, मुझे पता है। बोले सर आओ देखा ना ताओ, वो ही क्वेश्चन है, वो ही क्वेश्चन है। एक और हम पूछ ले जा रहे हैं आपका, हिंदी साहित्य का उद्गम, है ना, उद्भव और विकास, है ना, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास, हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास। देखो बहुत सारे लोगों ने आओ देखा ना ताओ और लगा दिया हजारी प्रसाद द्विवेदी। पूरा इंतजार कर रहे हैं हम आपके उत्तर का, और आप लोगों ने बहुत मस्त तरीके से, बढ़िया तरीके से लगाया, पूरी ताकत से उत्तर हजारी प्रसाद द्विवेदी लगाया है। मैं देख रहा था बहुत सारे लोगों ने हिंदी भाषा का पूछा गया, यहाँ पर उत्तर है जबकि उदय नारायण तिवारी, ये चार नंबर सही है, है ना, और पूरी ताकत से उत्तर लगाया लोगों ने हजारी प्रसाद द्विवेदी, जबकि आपको पता है हजारी प्रसाद द्विवेदी का हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास है। हिंदी साहित्य का उद्भव और विकास हजारी साहित्य का और भाषा का अलग अलग है ना। हिंदी हिंदी भाषा का उद्गम, उद्गम आ रहा है यहाँ पर, यहाँ पर उद्भव आ रहा है ना, अंतर है। और बोले सर आओ देखा ना ताओ और लगा दिया उत्तर, है ना, बहुत बढ़िया। हिंदी उपन्यासों की संरचना के मूल आधार क्या है? मूल आधार बताना है बंगला के उपन्यास, मराठी उपन्यास, फ्रेंच उपन्यास या फिर अंग्रेजी उपन्यास, कौन से उपन्यास माने जाते हैं बताएँ। हिंदी उपन्यासों की रचना के मूल आधार हैं तो क्या हैं? मूल आधार क्या है बताएँ। मूल आधार क्या माने जाते हैं, है ना? बंगला के उपन्यास माने जाते क्या, मराठी के उपन्यास माने जाते हैं? इसका उत्तर आपको बताना है। और उत्तर आपका हो जाता है, क्या हो जाता है? बोले सर ये जो है ना हिंदी उपन्यासों के माने जाते हैं। कौन से उपन्यास माने जाते हैं? हिंदी उपन्यासों की संरचना, संरचना के मूल आधार, संरचना के मूल आधार माने जाते हैं। तो मूल आधार माने जाते हैं अंग्रेजी के उपन्यास। मूल आधार कौन मान जाते हैं? अंग्रेजी के उपन्यास। अंग्रेजी के ढंग का हिंदी का प्रथम मौलिक उपन्यास कौन सा है? तो आपको पता है, बोले सर कौन सा है? उत्तर आपका होगा अंग्रेजी के उपन्यास, यानी कि आपका डी नंबर। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखो, अज्ञेय ने कुल कितने सप्तकों का प्रकाशन किया? अज्ञेय ने कुल कितने सप्तकों का प्रकाशन किया? पांच, चार, तीन या दो? अज्ञेय ने कुल कितने सप्तकों का प्रकाशन किया? और सभी लोगों ने बताया कि सर अज्ञेय ने कुल कितने सप्तकों का प्रकाशन किया, तब उत्तर चला जाता है पांच, चार, तीन या दो। उत्तर, उत्तर, उत्तर आया चार। पहला 1943, ठीक है, दूसरा उन्नीस सौ इक्यावन, तीसरा उन्नीस सौ उनसठ, चौथा उन्नीस सौ उन्यासी। ये चार तार सप्तक प्रकाशित हुए थे दोस्तों, है ना, इसको याद रख लेना। ये चार तार सप्तक जिन्हें सप्तक बोला जाता है, सप्तक, तो ये चार हुए थे, है ना। भूषण का वास्तविक नाम क्या था? भूषण का वास्तविक नाम क्या था? ये उत्तर आपको बताना है। घनश्याम, रास बिहारी, कृष्णदास या फिर चंद्रभूषण। भूषण का वास्तविक नाम क्या था? भूषण का वास्तविक नाम क्या था? आपने दोस्तों भूषण को पढ़ा, भूषण आपको पता है कि इनकी एक रचना है शिवराज भूषण, जो मैंने कई बार आपको बताई है। इस शिवराज भूषण में 105 अलंकारों का वर्णन किया, जबकि आपको पता है भरत मुनि ने मात्र चार अलंकार माने, चार अलंकार। भरत मुनि ने मात्र आठ रसों को माना, चार अलंकारों को माना, है ना, जबकि शिवराज भूषण में 105 अलंकारों का उल्लेख है। रचनाकार कौन है? भूषण है। भूषण का वास्तविक नाम क्या है? तो आपको बताना है घनश्याम। भूषण का वास्तविक नाम क्या है? घनश्याम, यानी कि ये नंबर आपका बिल्कुल सही है, है ना। शतरंज शतिका, शतरंज शतिका कृति के रचनाकार कौन है?
ऐसे सभी साथी वीडियो को लाइक करें जो हिंदी साहित्य पढ़ना चाहते हैं, हिंदी साहित्य के एग्जामों में रेगुलर दोस्तों अध्ययन करना चाहते हैं, हिंदी साहित्य को बहुत स्ट्रांग बनाना चाहते हैं और हिंदी साहित्य में दोस्तों है ना महारत हासिल करना चाहते हैं, वो साथी सभी जुड़े रहे चैनल से। ऐप डाउनलोड कर लें, सेल्फ स्टडी क्लासेस रेगुलर अध्ययन करें, है ना। अध्ययन इतना हो जाएगा कि हिंदी साहित्य में कुछ ही दिनों में आप दोस्तों बहुत अच्छे हो जाएंगे। ऐसे ऐसे स्टूडेंटों का सिलेक्शन हुआ है दोस्तों जो जीरो लेवल से आए थे और जीरो लेवल से जाकर के आज उनका सिलेक्शन हुआ है, है ना। तो दोस्तों शतरंज शतिका कृति के रचनाकार कौन है ये आपसे पूछा गया। भिखारी दास हैं क्या, रास बिहारी हैं, कृष्ण दास हैं या फिर रसनिधि हैं? तब आपका उत्तर सीधा जाता है भिखारी दास। शतरंज शतिका, शतरंज शतिका ये भिखारी दास की रचना है। ये नंबर आपका बिल्कुल सही हो जाता है, ये नंबर राइट आंसर है। भिखारी दास ये रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि हैं दोस्तों। किस किस बद्ध काव्यधारा के? रीतिबद्ध काव्यधारा के कवि हैं, इनको याद करना है। नेक्स्ट है भूषण दो राजाओं के दरबारी कवि थे, इनमें से पहले थे शिवाजी, तो दूसरे कौन थे, है ना। अपन ने पढ़ा है कि सर शिवा को बखानो कि बखानो छत्रसाल को, शिवा को बखानो कि बखानो छत्रसाल को, है ना। और भूषण दो राजाओं के दरबारी कवि थे, ये आपसे पूछा गया। और इनमें से पहले शिवाजी थे तो दूसरे कौन थे? दूसरे कौन थे? महाराणा प्रताप। बोले नहीं, राणा सांगा ये भी नहीं, तो कौन थे? छत्रसाल थे। कौन थे? छत्रसाल थे। तीन नंबर आपका सही हो जाएगा। तीन नंबर जिन्होंने बताया राइट आंसर है, वेरी गुड, सभी लोगों ने आंसर सही बताया है दोस्तों। अब दोस्तों यहां पर आपको याद रखना है कि यहां पर इसी प्रकार से अध्ययन करने के लिए ये 2020 टेस्ट सीरीज आपके लिए लॉन्च की गई। यानी कि दोस्तों सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप में आपके लिए रविवार और गुरुवार को ये बिल्कुल 2020 टेस्ट सीरीज होती है। बहुत सारे टेस्ट उपलब्ध हो चुके हैं, इनको आप लोग लगा सकते हैं, है ना। उसके बाद दोस्तों एक निचोड़ क्लास आपके लिए पैड वालों की जिन्होंने कोर्स में एडमिशन लिया है, हिंदी साहित्य में स्पेशल क्या है, आदि काल में स्पेशल क्या है, भक्ति काल में स्पेशल क्या है, रीति काल में स्पेशल क्या है, आधुनिक काल नाटक उपन्यास में स्पेशल क्या है, उसकी क्लास चलती है ढाई बजे, यानी कि दो बज के तीस मिनट पर क्लास चलती है। वो आपको बताया जाता है कि आखिर आदि काल में कौन कौन से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, भक्ति काल में कौन कौन से क्वेश्चन हमेशा पूछे जाते हैं, उन पर हम चर्चा करते हैं। तो ऐसे कोर्स में दोस्तों अगर आपको एडमिशन लेना है, अभी ऑफर है, ऑफर का लाभ उठाते हुए कोर्स में एडमिशन ले सकते हैं। नया बैच स्टार्ट हुआ है, नए बैच की क्लास होती है शाम को साढ़े छह बजे लाइव क्लास होती है, है ना। तो इस नया बैच में भी आप शुरुआत से अध्ययन कर सकते हैं, जहां पर आपको दोस्तों बहुत सारे टेस्ट हैं, बहुत सारे ट्रिकी वीडियो, डाउट्स वाले वीडियो, बहुत सारी चीजें आपको जहां पर मिलने वाली हैं। वो ऐसा दोस्तों आपके लिए एकमात्र प्लेटफॉर्म है सेल्फ स्टडी क्लासेस ऐप, ठीक है। निरंजन जी, अजय कुशवाहा, पूजा जी, सुनीता जी, सुधा जी, रीता गीतिका जी, बहुत बढ़िया, अदिति जी, नीरू लालदास, बीनू जी, अर्शदीप, हर्षिता जी, चंचल जी बहुत बढ़िया, सभी लोग इसी प्रकार से अध्ययन करें। संगीता, प्रमोद, नवदीप जी, पूनम जी, प्रमोद, निरूपम जी, अभिलाषा, राममूरत, प्रवीण ओझा जी, अनिल कुमार जी और शर्मिला जी बहुत बढ़िया, ओपी जी, लाल दास जी, रंजना जी, लवली जी, शिव कुमार जी, शैलेश जी, शिव सविता जी और लवली ठाकुर जी, सभी साथियों को धन्यवाद। उदय उदय जी, प्रतिमा बहुत बढ़िया, प्रमोद जी, अरुण राजपूत जी, कुमारी हेमा जी, नीरज जी, गीतिका जी, बबीता जी, पूजा वर्मा जी, बीनू जी, कुरैशी जी, बहुत बढ़िया, धन्यवाद धन्यवाद सभी साथी। लाइक शेयर करते रहें। बीनू, सरोज जी, शर्मिला जी, ठीक है, सतीश गुप्ता जी, मधु धिम्मन जी, अनीता जी, दारसू, संजय कुमार जी, ठीक है, अशोक अशोक जी, रीता जी, सरिता जी और बाल मुकुंद जी, बहुत बढ़िया, किरण जी, सोनू सिंह जी, रतिपाल जी, मास्टर अधिगम बरखा जी, ठीक है, और हेमानी जी, सरोज, बहुत बढ़िया, धन्यवाद। सीता देवी जी, प्रमोद जी, पूजा सिंह जी, पूजा रानी जी और दिव्या जी, वेरी गुड, बहुत बढ़िया। दोस्तों एग्जाम पार में 10 बजे क्लास होगी, वो भी आप अटेंड कर सकते हैं, पढ़ सकते हैं, ठीक है। और इस लाइव क्लास से हमेशा जुड़े रहें। ममता यादव, सोनू सिंह, पूनम जी, मोहित, रीना जी, ठीक है, और अध्ययन करते रहें। ये अध्ययन आपका बना रहेगा। जिन भी साथियों को ऐप में दोस्तों वो लेना है, एडमिशन लेना है, नीचे नंबर चल रहे हैं, व्हाट्सअप नंबर है बासठ तिरसठ वाला, बासठ तिरसठ तैंतीस जीरो पाँच छियासी वाला, ये व्हाट्सअप है और वो कॉलिंग नंबर है, ठीक है। तो जिन भी साथियों, बहुत सारे साथियों ने एडमिशन लिया है और आराम से पढ़ रहे हैं, अध्ययन कर रहे हैं, ठीक है। रचना, प्रिया, जयंत जी, आकाश जी, रीता, पूनम जी, वेरी गुड, सभी साथी, ठीक है, धन्यवाद। लाइक शेयर करते रहें। गीतिका जी, सोनू जी और कमलेश जी, आशा जी, मंजीत, खुशी जी, सुरेंद्र जी, प्रियंका, बहुत बढ़िया, नीतू, शोभानाथ जी, धन्यवाद सभी साथियों को। जितने हमारे साथी हैं, मैं तो बोलता हूं सभी साथी सबसे कम प्राइस में सबसे अच्छा मटेरियल, सबसे पूरी मेहनत के साथ आपके लिए दोस्तों हम लगे हुए हैं। तो जितने साथी हैं सभी साथी एडमिशन लेके इंद्रेश जी अपना अध्ययन कर सकते हैं और हम भी आपके दोस्तों, ठीक है, बिल्कुल, है ना। नीतू जी, नीतू गुप्ता जी वेरी गुड, और ममता वेरी गुड, ममता यादव जी, है ना, सुषमा, मनीषा गिल जी, नवदीप जी, सभी को धन्यवाद।